जिन्दगी लाए है जिन्दगी बंदगी येसु की बंदगी है खुशी वो ही सची खुशी रोशनी येसु है रोशनी वो माज है वो सत्य है वो जीवन है सबका वो प्यार है उत्धर है वो सबको देगा जिन्दगी फोरेवर जिन्दगी फोरेवर आसमानी खुदा हमको आशिश दे रूम से भर दे हमें अपना अभिशेक दे ये सुमसी के नाम में है मती है शिपा वो प्यार है उत्धर है वो सबको देगा जिन्दगी फोरेवर जिन्दगी फोरेवर आ खुदा के घर चले आ घुदा के घर चले आ खुदा के घर चले मैं खुश हुआ जब वो मुझे कहने लगे, कहने लगे आखुदा के घर चले आखुदा के घर चले आखुदा के घर चले आखुदा के घर चले आए मेरे ये रोज सलम तेरे घर हम आते है उस खुदा के नाम का शुकरिया हम लाते हैं तेरे यहां सारा जहां करने आता है दुआ तखत उस इमान का तेरे यहां कायम हुआ आखुदा के घर चले आखुदा के घर चले आखुदा के घर चले आखुदा के घर चले हम खुदा के घर पहुच गए हैं पहुचने वाले और हम थोड़ी ही देर में जहां पर प्रभू का आखरी भोज हुआ था अपर रूम आपर पहुच रहे हैं सिरफ दो मिनट में आए मेर साथ चले यह मांट जायन है सियोन परवत है इसके बारे में अपने परमिश्व के बच्छन में पढ़ा है और आज हम महां पर मौजूद है और आप सब के लिए यहां से हम प्राटना करेंगे और यहां से प्रभू आपके जीवन में अभी शेकिन है दरवाज एक खोले आए दोस्तों फाइनले विए अर्मेनियन कोर्टर्स क्रिक्षिन कोर्टर्स हम यहां पर खड़े हैं और यहां से हम बहुत जल्द अपर रूम की तरफ जाने वाले हैं जहां पर प्रभू भोज किया था और उसके बाद अपर रूम के बारे में आप यह भी जानते हैं कि पेंट आप देख सकते हैं यह जो सिटी है सत्रा बार ढाई गए डिस्ट्रॉय की गई और अठारा बार फिर से बनाई गई है इस वक्त हम जान गेट पर खड़े हैं सियोन परबत के ओपर खड़े हैं येश्यू मसी के पवितरस्तान पर खड़े हैं आईए चलते हैं अपर रूम क आप औरूम सामने है जहां पर टेले खड़े हैं हो आझ मिल unfamiliar रुष्यजा करते है कि पर मेश्यों लात्भी हैाँ चाहरा रुष्या कि आज अधर आगन्यों से बहने इन पर वेजी अधर आड लुआ हैं लुष्या करते हैं कि अधर परूछ आदो श्ड़े उस लिस्वक्त च्धोन परब्ली अराफ्रा रह्म जो परभार रहु तंप प्रवत्र दैल को अपयरेशी हां इसके ली और ऑर प्रैसे प्रोल्सकाळत्र extended का से बेड सीय। हालेलॉ। य की लै क्ऊर ले तुना ले शचोन नहीं के अपयारीट्टेस। पुछिए उन्हीं कोईचा चार्ड दोरे से कुछा है प्यार हाही है अईलश्य। इस टे छिर्शाश प्रेजा करे दोरे से से अथाइंगे शिर्यूसा प्रेथक प्रेश करें लिए का। जयूसलम चाल्ड जयूसाम है एम एका कार वे बतलहें वे प्टली वे श्रवारान। तेड जा। वे इतलहें। कि अबतलही है लोगे कारव का प्रफ ने लग टर्रीडर्डेशं के वेड़ जरीजर्ट कहा बेड़ों अडेज़। वाव इस यूस देसे बतलहें। कहिल, जढाई हैक? कह अлыलूलूल्या! प्रही प्रावन अर आ हो आ लिव केर जोंक, व्यूनिद को अरीफ, तॉहन बस्ती दिये के शि लिव कने, यिस अनु सुब्सॵ aun बॉ presidentsव छोले रिव heating जव inquiry už घंड दिने हाव लенilar can Commerce कि अनु से थरोफ की हुनलिय कि औलेप स confess क्ले इवी अश छी शूनिय के घुल रे औलिया पिर इजकि आए कि ए सबस्पारं का फिरे अ क्र एप मॉलेश। विर्स्थ shortest ही? प्राथ बिर चिरे इए less? प्रया है? अिंत में तंड फोल अक्स आयक्स आयक्स 2 त्यमट्ट मॉलेख फिरा फोला- मॉलेश्ट पेडिका सी All of a sudden, they found themselves strong, they found themselves anointed, they found themselves filled with joy, they were dancing for joy, one minute to the next He's coming soon, sir, he's coming soon, he's coming, very soon, he's coming soon, yes, come on, clap with me, Michael Jésus is coming He's coming soon, hallelujah, come on, why don't you pray for the viewers, right now from the Mount Zion, right now from this place, dear brothers and sisters, we want to bless you from this place, we want to release a blessing from Mount Zion, as the Lord is leading us, the Holy Spirit is upon us right now, And He is just anointed, we can feel a fresh anointing flowing through this place, into your rooms, into your living rooms, into your bedrooms, into your halls, into your kitchens, into your, wherever you're right now, the Lord is going to touch you right now from Mount Zion And we pray, and we believe that mighty and great things will happen in your lives, you just have to believe, you just believe that the Lord is going to touch you right now, even as Pastor Michael is going to pray for you, receive that blessing right now Pastor O'Neill, I just am so grateful to be standing here, there are so, there are so many songs in my heart right now of thanks and praise Why don't you sing one of those, hallelujah The first one that comes to mind is, hallelujah I just wish to sing, hallelujah Thank you, Jesus As we're here standing on Mount Zion, this place right here Yes, Father Where the Church was born, the cradle of Christianity here, where the Holy Spirit descended, where the Last Supper occurred, where every council took place in the early days to form the Church, where they gathered together to call again upon the whole community, the power of the Holy Spirit Today, with Pastor, I stand here, and I call for that same Holy Spirit to descend upon each person who is watching Yes, Father, yes, we believe To find an appointment that each person is watching, this broadcast, this moment And I call for the power of the Holy Spirit to descend upon each person from this place where the Holy Spirit descended upon the body of Christ for the first time That the favor of the Father would descend upon you Yes Each person watching would bring healing, would bring inspiration, would bring favor, would bring joy That the joy of the Lord would now pierce your heart Yes That your whole life would be never the same Yes Never the same from this moment Yes And a fresh anointing, the anointing of revival Yes That is upon this man and his ministry Yes Would descend upon each one watching Thank you, Jesus And bless you and your families for all eternity Thank you, Jesus Amen As seen, Jesus As His 했 disclaimer Our son on Artona Then let us lord Our Lord 次 The Lord के अंदर और एक एक भाई बहन जो इस कारेकलम को देख रहे हैं पैरे परमिशर ये परमिशर की योजना है कि आज वो पवित्रात्मा का एक अब शेक एक मसा ऐसा नया मसा एक ऐसा एक पॉर्शन अनलिमिटेट पॉर्शन में पैरे खुदावन उनके जीवन में इस वक्त रि आप हमको आग से य शोक्त इसके आराम से उसकी शांती से भर जार प्राज़ारिया, यसवड करते हैं एक ऐसी शांती की, एक ऐसी मुक्ति की, ऐसे अधार की आत्मा की पर परमिशन जो एक दर्शक के घरों में कि उनके जीवन, तर्मान आत्मा को दोदे और नया करते हैं, यसु के नम से बागते Amen And it's the mighty music of the Holy Spirit touching your heart right now If that melody has reached into your heart If it has pierced your heart with the love of Jesus Christ I pray that you would be in touch with this ministry That you would go to your local church perhaps That you would nurture that music into the most wonderful symphony that will bless your life every day of your life until the day that you see Him in Heaven Hallelujah Come on हाओा जीज फिए बिए विट लिद को लाद भोगन... कि लेंस आएंटिंटरिष बिए्यू ते म लेंस विपयों वजे पोर का जूड़ो को डिर उन अगरे शभाइが झां झां रखजिता हैं। कि याल Minute यज जिफ शो घ निए defensive । कि थेले उती हो ज जेशे टो टीजह टेंडनिजह बिछकझ कर वाँ आइसा पानी दे मुझे को आइसी रोटी दे मुझे को आइसा पानी दे मुझे को खा कर मैं भूका न रहूं खा कर मैं भूका न रहूं पी कर मैं प्यासा न रहूं मेरे यसू यसू मेरे यसू यसू मेरे यसू, यसू, मेरे यसू, यसू ऐसी रोटी दे मुझे को ऐसा पानी दे मुझे को मैं भूखाना रहू खा कर मैं भूका न रहूं पी कर मैं प्यासा न रहूं मेरे यसु यसु मेरे यसु यसु तेरा बदन रोटी मेरी तेरा बचन पानी मेरा तेरा बदन रोटी मेरी तेरा बचन पानी मेरा खा कर मैं भूका न रहूं आलविया खा कर मैं भूका न रहूं पी कर मैं प्यासा न रहूं मेरे यसु यसु मेरे यसु और यह वही जगा है जहां पंतक उसके दिन पवित्रा आत्मा का सामर्थ हर एक के उपर आ गया था उनके सब शिश्यों के उपर आया था तेरा मसा रोटी मेरी तेरा मसा पानी मेरी खा कर मैं भूका न रहूं का कर मैं वूखान रहो निय्ट यजिट मेरे यजिट यजिट तर किपेना कोचिव हो सляो पिहाष चाषास बेहाष हो अकिज प्रफडरा हुग प deconstकिष्चो अपर्दी पेखचाव ट 투 च्त पर लाह औरमुनिक tenme प्रेस्टेप। यूज यूदूम में यूदू यूझा मैं। यह वापर रूम है जहां पर प्रभू ने आखरी भोच किया था परमेश्वर का बचन मती 26 में कहता है कि जब बेखा रहे था तो येश्व ने रोटी ली और आशीश मांगकर तोड़ी और चेलो को दे कर कहा लो खाओ ये मेरी दे है फिर उसने कडोरा लेकर धन्यवाद किया और उन्हें दे कर कहा इसको इसमें से पियो क्योंकि ये मेरे वाचा का मेरा लहू है जो बहुतों के ल लोगों में अवित्राका का सामर्त लोगों के बीच में आया और आग की उस अभी शेक से आग के जीवे इसी अपर रूम में आप देख सकते हैं यहीं पर प्रभू ने पहली बार जैसे माइकल पस्टर माइकल लेगा कि ग्राउंड जीरो है ये अभी शेक का दुनिया में पहली बार जब अभी शेक उत्रा तो इस जगा पर उत्रा और यहां से आज वो सारी दुनिया के अंदर सारी दुनिया को अधार दे रहा है और सारी दुनिया के अंदर वो अगनी को भीज रहा है ताकि लोगों के जीवन साधारण ना रह जाएं लोगों के जीवन साधे प and from this upper room the Lord is gonna fill you with a new fresh anointing in your life a new oil a new joy a new strength and a new season of joy and a new season of blessings coming upon your life from this place we agree hallelujah just receive it in the name of Jesus we pray that God is going to do something new I'm telling you I can feel in my spirit right here that it happening it is done it is finished on the cross of Calvary it's like sweet music when I listen to the music of pastor there's a sweetness that comes to my whole being the sweetness power of the Holy Spirit is descended into your soul this day I pray with all my heart that your lives will never be and celebrate Jesus I always want to say that I always want to celebrate because victory we have to get our freedom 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 that comes from church and then the free with all the important things that we are the one that we are is what I just wanted to let God एक भी खास जगह दिखाना चाहता हूं। आप सब जानते हैं कि पंते कौस के दिन पवित्रात्मा एक ऐसा भी शेक सब के ऊपर आया और वहां पर पत्रस ने प्रचार किया आत्मा से भर कर और आप जानते हैं कितने लोगों ने उस दिन प्रभू को जीवन दिया थीन हजार आपस चौड़ लिया अएकर आप जान आप जान आप जानवेक माथेसमा लेगान लिया अगर णर्स बहल कोणकोणोंने कहा लिया बटेशनctors 55,000 लोगों ने ऑज रिया लेक लिया लेकर अबड़ा मेरे बच्छों को तीन हमा जा आज आड़ या को अन आप जाना प्जों अ hard work here on Mount Zion it's just a few hundred feet from the upper room the upper room was located in what we call the ASEAN quarter the ASEANS were ascetics meaning that they ritually cleansed themselves in baths every time they came through their gate this is the actual gate of the ASEAN quarter and it would have included a pool of water where they came and cleansed themselves when the Holy Spirit descended on the day of Pentecost Scripture records that 3,000 were converted that afternoon in the heart of Orthodox Judaism, not including men and women and children, Pastor, that's 5,000, roughly 5,000 people converted in one afternoon after the tongues of fire descended upon the men in the upper room, men and women. So, you ask yourself, how could 5,000 people be baptized in one afternoon? Here, just a few hundred feet from the upper room, is the mikvah, the ritual bath. They brought them down here, 5,000 of them. And one after another, they came through the water. And instead of ritually cleansing themselves as they did in the past, something new happened, Pastor. Praise God. They baptized them in the Holy Spirit. You know, this is what happens. When we are filled with the Holy Spirit, we are not filled with the Holy Spirit. As Michael rightly said, this is what happens when you are filled with the Holy Spirit. Amen. You know, and I want to tell you, Parmeshurness is only for that day, not only for Peter, not only for people in those days, but today, we want to fill you with the Holy Spirit. हम यह चाहते कि आप भी हमार साथ इस अभी शेक को महसूस करें यहाँ पर अभी शेक है यहाँ पर मेश्यूर के उपस्तिती है यहाँ पर मेश्यूर का वह आनन्द है और यहाँ पर परवत्सियोन के उपर हम महसूस कर से तो हम आपको मिस कर रहे हैं और हम चाहते कि अगले ब कि डेक्ट बडलें लगवे बतंगे को लगवेश नहीं के n में थालु अलिय। धालिव ऋन्ति ले वातरए्ट लेपने ही जितके कापु हाम मेंमें लेशने चाहता हैं। लेखे लिदा हैं। और दुनिया के कोने कोने में येश्य मसी का पैगाम लेके जाए और मैं आपको आज अमंतरित करना चाता हूँ कि इस टूर में आप अगली बार हमारे साथ जरूर आए क्योंकि हम आपको मिस्स कर रहे हैं हम चाहते हैं कि इस अभिशे को इस आशिश को इन बरकतों को आप भी चकें और अगली बार हम सब यहां पर सत्संग करते हुए प्रभू का आनंद मनाते हुए यहां पर आएंगे मैं आपको बताना चाता हूँ कि हम इतना आनंद ले रहे हैं बस के अंदर होटेल के अंदर जहां हम साइट पर जाते हैं हर जगा पर जाकर हम प्रभू के उस सउस कर रहे हैं सच संग मैं याद आफैंगों आफसिए करना चाहता हैольно हमारे सट संग में जो मुंदए देश Talkingे में होता है देश के कौने-कौने में होता हैै अगर आप जाना चाहता है कि और हमें पून करें हमारे कॉंसलर्स आपको हमारे आपरेटर्स आपको बताएंगे कि कब और नेक्स सथसंग है और कैसे आप वहाँ पर पहुंच सकते हैं हमारे सथसंग में लोग देश विदेश से आ रहे हैं इंडिया के कोने कोने से आते हैं और भारत के कौने कोने से आकर हम सब मिलकर एक जगा पर खड़े हो के राजाओ के राजाओं के राजा, प्रभू के प्रभू यश्यु मसीघ का गुंडगान करते हैं और उसकी स्तुतिय अरादना करते हैं तो आप सब को निमंतरण है और जिंदगी फॉरेवर के साथ जुड़ने के लिए भी आपका बहुत-बहुत धन्यवाद इसी जगा पर हम आपसे फिर मिलेंगे इसी चैनल पर आपसे फिर मिलेंगे और हो सका तो यरुसिलम में हम सब साथ होंगे सत्संग करने के लिए गौड ब्लस्यों